नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस powerful Motivation यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको chanakya niti के अनुसार बताएंगे कि सुबह उठते ही स्त्री का कौन सा एक खास अंग भूल कर भी नहीं पकड़ना चाहिए, जिसको पकड़ने से आप राजा से भिखारी बन सकते हैं और आपको भयंकर परिणाम तक झेलने पड़ सकते हैं और जिसकी वजह से आपका पूरा परिवार टूटकर बिखर सकता है और तबाह बर्बाद हो सकता है। लेकिन दोस्तों, उससे पहले हम आपको chanakya niti के अनुसार बताना चाहेंगे कि औरत की इस एक चीज को छूने से आपकी सोई हुई किस्मत बदल सकती है। जी हाँ दोस्तों, कौन सी है वो चीज, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, औरत की दो चीजें छूने पर वह हो जाती है बहुत ही ज्यादा खुश और अपने मन से आपको देती है एक ऐसी चीज जिससे आपकी किस्मत तुरंत खुल जाती है। तो आइए जानते हैं पहले इसके बारे में। दोस्तों, एक औरत के पास आपको देने के लिए क्या कुछ नहीं है। अगर हम देखें तो उसके पास देने के लिए दुनिया का सबसे बड़ा खजाना है। हम आपको बता दें, आपको बस एक काम करना है और रातों रात आपकी किस्मत बदल जाएगी, क्योंकि आज हम जिस चीज के बारे में बात करने वाले हैं आप उसे बहुत ही अच्छे से जानते हैं, लेकिन इसका असर बिल्कुल भी नहीं जानते हैं। यहाँ तक कि इसको लेने के लिए हर कोई बहुत प्रयास करता है, फिर भी यह चीज दिल से उसको नहीं मिलती। लेकिन आज हम आपको औरतों में दो ऐसी चीजों के बारे में बताने वाले हैं जिसे छूने पर आपका सोया हुआ भाग्य जाग जाएगा, आपकी किस्मत पर चार चांद लग जाएंगे। तो आइए जानते हैं उसके बारे में, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी विनती है, अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटी का आइकन आता है उस पर क्लिक जरूर करना, ताकि नई नई वीडियोज को आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। दोस्तों, औरत एक खुला हुआ खजाना है जिसे बस आपको समझने की जरूरत है। हमारे शास्त्रों में ऐसा बताया गया है कि महिलाओं के पैरों में सुख समृद्धि वास करती है। हम आपको बता दें, इन दोनों पैरों को छूने पर व्यक्ति पाप मुक्त हो सकता है। जब कोई औरत अपने हाथों को हमारे सर पर आशीर्वाद देने के लिए रखती है तो उसके हाथों से निकलती ऊर्जा व्यक्ति के ऊपर वास कर जाती है, जिसके कारण अच्छे परिणाम प्राप्त होते हैं। वहीं औरतों के दोनों पैरों को छूने पर हमारे अंदर एक ऊर्जा उत्पन्न होती है जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज्यादा लाभदायक होती है। दोस्तों, अगर हम विज्ञान के अनुसार बात करें तो जब हम किसी आदरणीय व्यक्ति के पैर छूते हैं तो आशीर्वाद के तौर पर उनका हाथ हमारे सर के ऊपरी भाग को और हमारा हाथ उनके चरण को छूता है, जो हमारे अंदर सकारात्मक ऊर्जा पैदा करता है। साथ ही इससे हमारा मानसिक विकास भी होता है। आइए दोस्तों, अब हम आपको एक जरूरी जानकारी भी दे दें। कई लोग पूछते हैं कि क्या पत्नी के पैर भी छूना चाहिए, तो हम आपको बता दें ऐसा बिल्कुल भी ना करें। अगर आपको किसी के पैर छूना है तो आप पत्नी को छोड़कर किसी भी औरत के पैर छू सकते हैं, फिर चाहे वह आपसे उम्र में छोटे ही क्यों ना हो। अब दोस्तों आइए जानते हैं कि औरत का वो कौन सा एक खास अंग है जिसको आपको भूलकर भी नहीं छूना चाहिए। दोस्तों हमारे देश में आज भी स्त्री को देवी लक्ष्मी और काली माता की तरह पवित्र माना जाता है और वही सम्मान स्त्री को भी दिया जाता है। आज भी जब किसी घर में बेटी का जन्म होता है तो सब यही कहते हैं कि घर में लक्ष्मी आई है, और जब लड़के की शादी होकर आती है तो घर की बहू को भी लक्ष्मी ही कहा जाता है। और ऐसा माना जाता है कि हमारे शास्त्रों के अनुसार स्त्री की नाभि में काली माता वास करती है और नाभि को छूना यह माना जाता है कि आप काली माता का अपमान कर रहे हैं। और दोस्तों सुबह का समय सबसे पवित्र माना जाता है। इस समय सभी देवी देवता अपने भक्तों की मानता सबसे जल्दी पूरी करते हैं और अगर आप ऐसे समय में काली माता का अपमान करेंगे तो काली माता आपसे नाराज हो जाएंगी, जिसकी वजह से आपको भयंकर परिणाम झेलने पड़ सकते हैं। आपका शादीशुदा जीवन नरक तक बन सकता है और आप तबाह बर्बाद हो सकते हैं और आपका पूरा परिवार टूटकर बिखर सकता है। इसीलिए दोस्तों आप ऐसी गलती कभी भी ना करें। तो दोस्तों आज का वीडियो बस यहीं तक था। हम आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।